संथ बाबा इशर सिंग जी रड़ा साथ वालों के एक सो बार में जनमतेवस के अपसर पर उनके जनमस्तान गाउं अलो अलमे करवाए गए विशाल धार्मिक समागम में अलग-अलग राजसी धार्मिक और समाजिक संस्ताओं के नमाइदों समें बड़ी संख्या में देश औ कैवनेट मंत्री सरदार साथू सिंग धरमसों ने संक्तों के भर्मिक जिलास को संबोदित करते हुए कहा कि संतिश्य सिंग जी उन्होंने चुनंदे महापुर्शों में इसे हैं जिन्होंने अपने अंतिम स्वासों तक अपना सारा जीवन गुरबाणी के परचार को सी स्म जनम देवस पर बढ़ाई देते कहा कि जिस देश कौम जासमाज में ऐसी प्रवित्तर वह जनम लेती हैं वह भागों वाले होते हैं उन्हें ने कहा कि संतिश्य सिंग ने गुरबाणी का परचार और परसार करके पंजाब और देश के सासा बिदेशों में भी धार्मिक इन महतता है है संत बाबा इश्य सिंग महराज जी ने अंत स्वासां तक मानवता लई जातपा देखलाफ और गुरुणाने के देशन को किर्ट करना वंड़ चकना नाम जपना नियासरें दा आसरा बढ़ना ये उन्हाने जिंदगी लाई और जो उन्हादी प्रेरना लेके जिन्हें आपनी जिंदगी देश सत्कर साल इस तर्थी उते अबने लगाए और सारी जिंदगी उन्हाने गुरुणान साव नो गुरुणान नो और सुमची लगाई नो समर्पत करके परचार किता देश के लोका नो और अडे का अनगिर्थ बीबी ने भाई पाईया शेगा पचंगी आनो गुरुणान साव दे लड़ राया और जो समाज के ब्राइए ने नशा दी ब्राइए थी ताज दे दिया पनूनहत्य दिया बता बंड दिया इना जो ब्राइए ना ते समाज सारा दोचार हुए उना बरे भी सारे समाज बार मुण्यूने सोचेट किता है अच्छा खाल्चा पांथवी आगसो बार में जर्म दिन मना रहें हैं थे दिन पहर हैं आपेल का दी और फिर्क डिया है कि जो गुरुस है वानमी अपधेश देटा जो संत माहा परशा परचार परशार किता है अज लोड है सब तो बद लोड है कि ऐसे उस उपदेश नो समझे अपने जीवरें टाड़िये और उन्हां समाज को पराइयां दों धूर हो के उस अकाल में पाशादे लड़ लड़ कि सुद्मीर सिंग्ख खटड़ा शिरोम ने काली दाल हलका पते आड़ा देहाती दे सारे अवदेदार वरकर सारे पंचायता वोलों सरपांचा वोलों एमसी साहबाना वलों सांतवा बाईशिर सिंग जी रड़ा सा वाड़ांदे एक सो बार में जनम देहाड़े दी अपने हलक अपने जिलेच पंजाब शिंदोस्तान जीनी बलकिंग लेंड चाहिए बारले मौलकांच भी रहेंदी सारी संगानों बहुत बहुत बदाईदे